एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का न्यूज़ टेन में। आगे बढ़ते हुए अब रुख करते हैं अंतर्राष्ट्रीय खबरों का, जहां karachi में हुए आतंकवादी हमले में दो चीनी नागरिकों की मौत हो गई और एक घायल हो गया। साथ ही कई पाकिस्तानी नागरिक भी इसमें घायल हो गए हैं। यह आतंकवादी हमला karachi में हवाई अड्डे के पास चीनी कर्मचारियों के एक काफिले पर हुआ। ये Port Qasim electric power company private limited के कर्मचारी हैं। पाकिस्तान स्थित चीनी दूतावास ने इस आतंकवादी हमले की कड़ी निंदा की है। चीन ने अनुरोध किया है कि पाकिस्तानी अधिकारी हमले की अच्छे से जांच करें, अपराधियों को कड़ी सजा दें और पाकिस्तान में चीनी नागरिकों, संस्थानों और परियोजनाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक कदम उठाएं। साथ ही दूतावास ने इस हमले के मृतक और घायलों के परिजनों के प्रति सहानुभूति भी जताई है। israel के तीसरे सब।